Good morning everyone, welcome to civil services study. RO/ARO में अपने 121 टेस्ट जो है कंप्लीट हो गए थे। यह टेस्ट नंबर 122 और प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम ज्योग्राफी के प्रश्नों पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस टेस्ट सीरीज़ की। आप फुल टेस्ट सीरीज़ प्राप्त कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर उस पर कॉल या व्हाट्सअप करके। तो क्वेश्चन नंबर वन है, जलवायु चरम है वर्षा कम है, लोग चलवासी पशुचारक हुआ करते थे। उपरोक्त कथन निम्नलिखित क्षेत्रों में से किसका सबसे अच्छा वर्णन है? अफ्रीकी सवाना, मध्य एशियाई स्टेपी, उत्तरी अमेरिकी प्रेरी या साइबेरियाई टुंड्रा। एग्जाम में ये प्रश्न पूछ लेते हैं कि स्टेपी घास के मैदान कहाँ पाए जाते हैं, प्रेरी घास के मैदान कहाँ पाए जाते हैं, अफ्रीका के सवाना के घास के मैदान कहाँ पाए जाते हैं। ठीक है, एक प्रश्न ये है। जलवायु चरम है, वर्षा कम है, लोग चलवासी पशुचारक हुआ करते थे, मध्य एशियाई स्टेपी। ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। तो देखिए ये जो विशेषताएँ हैं वो मध्य एशियाई स्टेपी क्षेत्र को इंगित करती हैं। स्टेपी तुल्य जलवायु को समशीतोष्ण महाद्वीपीय जलवायु तथा समशीतोष्ण ग्रासलैंड जलवायु के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर टू पर अजय, निम्नलिखित में से किस एक नगर में भूमध्य सागरीय जलवायु नहीं पाई जाती है? ठीक है, मेडिटेरियन क्लाइमेट कहाँ नहीं पाई जाएगी यहाँ पर? देखिए भूमध्य सागरीय जलवायु चिली में पाई जाती है, कैलिफोर्निया में पाई जाती है, दक्षिणी ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती है, नहीं पाई जाती तो कहाँ पर? न्यूयॉर्क में। ठीक है, और इम्पोर्टेंट है भूमध्य सागरीय जलवायु, स्टेटमेंट बनाकर भी प्रश्न आ सकते हैं पीसीएस की परीक्षाओं में या यूपीएससी सिविल सेवा में। ये नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप फुल टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकते हैं। देखिए भूमध्य सागर के आसपास विकसित होने के कारण ही इसका नाम क्या है? भूमध्य सागरीय जलवायु। और मेडिटेरियन सी जो है जितने देशों के साथ अपनी तटीय सीमा बनाती है ना, वो भी इम्पोर्टेंट है। जितने भी सागर हैं वो जिन भी देशों के साथ अपनी कोस्टल लाइन तटीय सीमा बनाते हैं वो भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है प्रीलिम्स में। देखिए इस प्रकार की जलवायु में ग्रीष्म ऋतु जो है वो शुष्क रहती है। ठीक है, ये विशेषताएं इस जलवायु की याद रखिएगा। और तापमान अपेक्षाकृत अधिक तथा आसमान जो है साफ होता है। और वर्षा कहाँ होगी? वर्षा होगी शीत ऋतु में। ठीक है, ग्रीष्म ऋतु कैसी? शुष्क, वर्षा शीत ऋतु में हो रही है, तापमान अपेक्षाकृत अधिक और मौसम साफ। और इस प्रकार की जलवायु का विस्तार भूमध्य रेखा के दोनों ओर लगभग 30 डिग्री से 45 डिग्री अक्षांशों के मध्य महाद्वीपों के पश्चिमी भाग में, इसको भी याद रखिएगा, पाया जाता है। यह अपनी सुंदर सी पृथ्वी, बीच में एक रेखा खींच दो, ऊपर का हो गया उत्तरी गोलार्ध, नीचे का हो गया दक्षिणी गोलार्ध। ठीक है, तो दोनों गोलार्धों में क्या लिखा है? भूमध्य रेखा के लगभग दोनों ओर, ऊपर भी नीचे भी 30 डिग्री से 45 डिग्री अक्षांशों के मध्य पश्चिमी भागों में।
ठीक है, महाद्वीपों के पश्चिमी भागों में। और इस जलवायु के अंतर्गत आएगा फ्रांस, दक्षिणी इटली, यूनान, पश्चिमी तुर्की, सीरिया, पश्चिमी इजराइल, अल्जीरिया, उत्तरी अमेरिका का कैलिफोर्निया जो ऑप्शन में था, दक्षिण अमेरिका का चिली जो ऑप्शन में था, और दक्षिणी ऑस्ट्रेलिया जो ऑप्शंस में था। और संयुक्त राज्य अमेरिका के पूर्वी तट पर स्थित है न्यूयॉर्क, यहाँ पर भूमध्य सागरीय जलवायु नहीं पाई जाती। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए, सभी प्रकार के जलवायु कटिबंध निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में है? South America, North America, Australia या एशिया? सभी प्रकार के जलवायु कटिबंध हैं एशिया में, डी है इसका आंसर। तो एशिया महाद्वीप का विस्तार भूमध्य रेखा से उत्तरी ध्रुव तक है, जिससे सभी प्रकार के जलवायु कटिबंध जो है इसमें समाहित है। यह पृथ्वी, यह है इक्वेटर लाइन, ऊपर का उत्तरी गोलार्ध, नीचे का दक्षिणी गोलार्ध, ठीक है। तो भूमध्य रेखा से पोल्स, यानी ये नॉर्थ पोल है या साउथ पोल है, तो यहाँ से यहाँ। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए, निम्नलिखित देशों में से कौन भूमध्य रेखीय जलवायु के अंतर्गत नहीं आता है? ठीक है, भूमध्य रेखीय जलवायु यानी इक्वेटर लाइन, भूमध्य रेखा। अब जो यहाँ इसके आसपास होगा वो आएगा भूमध्य रेखीय जलवायु में, ठीक है। तो कांगो है, जायरे है, गैबन है, और इथोपिया, इथोपिया इसमें नहीं आएगा। तो इथोपिया जो है भूमध्य रेखीय जलवायु के अंतर्गत नहीं आता है। कांगो, गैबन, जायरे भूमध्य रेखीय जलवायु में ही स्थित है, भूमध्य रेखा पर स्थित है। इंपॉर्टेंट है इक्वेटर लाइन, ठीक है। यह पृथ्वी, ये बीच वाली इक्वेटर लाइन है, यहाँ साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा जिसको बोलते हैं कर्क रेखा, यहाँ साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण अक्षांश रेखा जिसको बोलते हैं मकर रेखा, यानी Tropic of Cancer, equator line, Tropic of Capricorn. जिन जिन देशों से होकर ये तीनों रेखाएं गुजरती हैं, इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए पूछा जाता है प्रश्न। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन सी एक उष्णकटिबंधीय सवाना प्रदेश की जलवायु की मुख्य विशेषता है? ठीक है, सवाना प्रदेश की जलवायु, सवाना घास के मैदान अफ्रीका में, यानी अत्यधिक टेम्परेचर रहेगा, ठीक है। तो वर्ष भर वर्षा तो नहीं होगी यहाँ पर, वर्ष भर वर्षा होती तो हरी भरी घास होती, केवल शीतकाल में वर्षा। ये मेडिटेरियन जलवायु की विशेषता है, अत्यंत अल्पकालिक शुष्क ऋतु, निश्चित शुष्क तथा आर्द्र ऋतु। देखिए निश्चित शुष्क तथा आर्द्र ऋतु सबसे अच्छा हो जाएगा डी। तो उष्णकटिबंधीय सवाना प्रदेश की जलवायु की प्रमुख विशेषताएं कौन कौन सी? एक तो स्पष्ट शुष्क तथा आर्द्र ऋतु है, ठीक है, यानी निश्चित है, तो डी करेक्ट हो गया। वर्ष भर तापमान उच्च बना रहेगा, अत्यधिक सूर्यताप प्राप्त होता है यहाँ पर, और सवाना में किसी भी महीने में तापमान 20 डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे नहीं जाता है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। मेन कॉज पूछ रहा है, मुख्य कारक जो किसी क्षेत्र की जलवायु को निर्धारित करता है कौन सा है इसमें से? समुद्र से समीपता, वनस्पति का प्रकार, अक्षांशीय स्थिति या ऊंचाई। अक्षांशीय स्थिति हो जाएगा, ठीक है, लैटिट्यूड बी। तो जलवायु यानी क्लाइमेट को निर्धारित करने वाले मुख्य कारक कौन सा है? अक्षांश, लैटिट्यूड। और विभिन्न अक्षांशों के अनुसार ही जलवायु की प्रमुख पेटियों का विभाजन किया गया है। है तो सारे, लेकिन मेन क्या है? लैटिट्यूड। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। अलग अलग ऋतुओं में दिन रात, अलग अलग ऋतुओं में दिन समय और रात्रि समय के विस्तार में विभिन्नता किस कारण से होती है? तो एक तरह से प्रश्न ऋतु परिवर्तन से रिलेटेड पूछ रहा है, ठीक है। पृथ्वी पर दिन रात कैसे होते हैं? जो पृथ्वी घूर्णन करती है यानी परिभ्रमण कर रही है, और ऋतु परिवर्तन कैसे होगा? परिक्रमण से होगा, ठीक है। नत अक्ष पर झुकी है अपने, टिल्टेड है, यानी पृथ्वी का नत अक्ष पर परिक्रमण ये होगा एक तो, और पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर दीर्घवृत्तीय रीति से परिक्रमण एक ये हो जाएगा। स्थान की अक्षांशीय स्थिति से एलिमिनेट कर सकते हैं क्या? तीसरा जहाँ जहाँ उसको हटा दीजिए, ये हट जाएगा, ये हट जाएगा, तो केवल दो और चार ही बचेगा फिर। बी है इसका आंसर। देखिए पृथ्वी अपनी धुरी पर झुकी है यानी टिल्टेड है, ठीक है, नत अक्ष पर झुकी है ना। यदि पृथ्वी अपनी धुरी पर झुकी ना होती तो सभी जगह दिन रात बराबर होते, ठीक है, और दिन रात जो है विषुवत रेखा पर सदैव बराबर होते हैं केवल। इसी प्रकार यदि पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा न करती तो एक गोलार्ध में दिन सदैव बड़े और रातें छोटी होती और दूसरे गोलार्ध में रातें बड़ी और दिन छोटे होते। परंतु विषुवत रेखीय भाग को छोड़कर विश्व के अन्य सभी भागों में विभिन्न ऋतुओं में दिन रात की लंबाई में अंतर पाया जाता। दिन रात बराबर कहाँ हो जाते हैं? केवल इक्वेटर पर, ठीक है। तो दो और चार सही है। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। कोणधारी वन नहीं पाए जाते कहाँ पर? कोणधारी या शंकुधारी, ठीक है, कोणधारी या शंकुधारी एक ही बात है। और ये कोणधारी या शंकुधारी वन जो है वो ठंडे क्षेत्रों की विशेषताएँ हैं, यानी स्कैंडिनेवियाई में होंगे ये, कनाडा में होंगे, फिनलैंड में होंगे, ब्राज़ील के अमेजोनिया में नहीं होंगे, क्योंकि यहाँ वर्षा अत्यधिक है, सूर्यताप पर्याप्त है, तो ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट होगा यहाँ पर 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा।
यानी सदाबहार वन होंगे। तो ब्राज़ील के अमेजोनिया में कोणधारी वनों का विस्तार नहीं है। अमेजोनिया के अंदर क्या है? उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट। कोणधारी या शंकुधारी वृक्षों की एक प्रजाति है। यह ठंडे या कम गर्म क्षेत्रों में पाए जाते हैं या पनपते हैं। इन पर कोण या शंकु उगते हैं और इन पेड़ों का जनन इन्हीं कोणों के माध्यम से होता है। ऐसे पेड़ों के पत्ते भी प्रायः चपटे होने की अपेक्षा लंबी तीलियों जैसे होते हैं, ठीक है। और वैज्ञानिक रूप से इन पेड़ों को पाइनोफाइटा, कानीफरोफाइटा और कानीफरे कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। अफ्रीका के निम्नलिखित देशों में से किसमें सघन उष्णार्ध वन है? केन्या, जिम्बाब्वे, दक्षिण अफ्रीका, आइवरी कोस्ट। इसका answer option number A, Ivory Coast. तो प्रश्नगत देशों में आइवरी कोस्ट में सघन उष्णार्ध वनों का विस्तार मिलता है। आइवरी कोस्ट गिनी खाड़ी तट पर अवस्थित है। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। यदि उष्णकटिबंधीय वर्षावन काट दिए जाएँ तो वे उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों की तुलना में शीघ्र पुनर्योजित नहीं हो पाते, यानी रीऑर्गेनाइज नहीं हो पाते। ऐसा क्यों होता है बताइए। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वर्षा वन की मृदा में पोषक तत्वों का अभाव होता है। ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। ठीक है, वर्षा इतनी होती है कि पोषक तत्व जो है वर्षा के साथ बह जाते हैं, जो ऊपर की पर भूपर पट्टी होती है। तो यदि उष्णकटिबंधीय वर्षा वन काट दिए जाएँ तो वो उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन की तुलना में शीघ्र पुनर्योजित यानी रिको रीऑर्गेनाइज नहीं हो पाते। और इसका प्रमुख कारण क्या है? वर्षा वन की मृदा में पोषक तत्वों का अभाव होना। ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट बोलते हैं इनको, ट्रॉपिकल डेसिडुअस बोलते हैं। और भारत में सबसे ज़्यादा कौन से वन अगर पूछ ले तो ये वाले, ये वाले, ये वाले। सेल्वा वनों की विशेषता कौन सी विशेषता है सेल्वा वनों की? चौड़ी पत्ती और सदाबहार। देखिए ब्राज़ील में अमेजन नदी बेसी में वेसिन में पाए जाने वाले वनों को जो है सेल्वा या सेल्वास वन कहते हैं। ठीक है, तो ये तो वो इक्वेटर वाला एरिया ही है, तो वर्षा पर्याप्त मात्रा में है, सनलाइट भी है, और यह वन विषुवतीय क्षेत्रों में स्थित है। ठीक है, यहाँ सर्वाधिक वर्षा होती है और यहाँ वर्ष भर अधिक तापमान व औसत से अधिक वर्षा होती है, यानी 200 सेंटीमीटर से अधिक। तो घने और चौड़ी पत्ते वाले जो है सदाबहार वन पाए जाते हैं, सेल्वा या सेलवास। क्वेश्चन नंबर बारह पर अजय निम्नलिखित देशों में से किसमें कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के 60 प्रतिशत भाग पर वन बनाए रखने का संवैधानिक प्रावधान है? कौन सा देश है वो?
वो देश है भारत का पड़ोसी भूटान। देखिए, भूटान सरकार ने अपने देश में कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के कम से कम 60 प्रतिशत भाग पर वन बनाए रखने के लिए संवैधानिक प्रावधान किया है। वर्तमान में भूटान का लगभग बहत्तर दशमलव पाँच प्रतिशत भूभाग वनों से आच्छादित है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए, दो स्टेटमेंट वाला ये सवाल है। चेरपेल वनस्पति कैलिफोर्निया क्षेत्र में पाई जाती है और फिम्बस वनस्पति दक्षिण अफ्रीका में पाई जाती है। इस तरह के स्टेटमेंट एग्जाम में आते हैं तो या तो उनको इंटरचेंज कर देगा, ऊपर का नीचे कर देगा, नीचे का ऊपर कर देगा, लेकिन यहाँ जो है सही है दोनों के दोनों, और करेक्ट ही पूछा है तो सी है इसका आंसर। ठीक है, तो उपरोक्त दोनों कथन सत्य हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए, भूमध्य सागरीय क्षेत्रों में भारी वर्षा कब होती है? देखिए, मेडिटेरियन क्लाइमेट की विशेषताएं, भूमध्य सागरीय जलवायु की विशेषताएं ऊपर अपने पहले प्रश्न की एक्सप्लेनेशन में देखी होगी, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। तो गर्मियों में तो नहीं होती, ठीक है, शीत ऋतु में होती है यहाँ पर वर्षा, और ये क्लाइमेट महाद्वीपों के पश्चिमी भागों में पाई जाती है। तो भूमध्य सागरीय जलवायु में जो है ग्रीष्मकाल प्रायः शुष्क होता है तथा शीतकाल में जब सूर्य की दक्षिणायन स्थिति होती है तो इन प्रदेशों के ऊपर पछुआ हवाओं का विस्तार हो जाता है जो वर्षा करती हैं, जिसके साथ मध्य अक्षांश में उत्पन्न चक्रवातों का आवागमन होने से वर्षा होती है। यानी वर्षा शीतकाल में हो रही है, ग्रीष्मकाल शुष्क है और ये जलवायु महाद्वीपों के पश्चिमी भागों में पाई जाती है। चलिए चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। जायरे से नीदरलैंड जाते समय निम्नलिखित में से जलवायु प्रदेशों का कौन सा क्रम सही सही क्रम मिलेगा? प्रश्न देखने में कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है कि क्या पूछ लिया ये, ठीक है बताइए। भूमध्य रेखीय जलवायु, भूमध्य सागरीय जलवायु, उष्ण मरुस्थलीय जलवायु, पश्चिमी यूरोपीय जलवायु। यदि हम इसको इस तरह से देखें, यानी इक्वेटर पे जो है गर्म जलवायु पाई जाती है, जैसे जैसे ऊपर चलेंगे उत्तरी गोलार्ध में नॉर्थ पोल की तरफ या नीचे चलो साउथ पोल की तरफ तो ठंडा होता जाएगा। अब जाहिर है यानी अफ्रीका, ठीक है, सनलाइट अधिक है, वर्षा अधिक है, यानी उष्णकटिबंधीय सदाबहार वाला क्लाइमेट, तो यहाँ पे तो मिलेगी भूमध्य रेखीय जलवायु, ठीक है, इक्वेटर वाली भूमध्य रेखीय जलवायु मिल जाएगी, तो ये पहला हो गया। थोड़ा सा और ऊपर चलोगे तो यहाँ ऊपर चलोगे अफ्रीका आ जाएगा, यानी उष्ण मरुस्थलीय जलवायु, ठीक है, ये दूसरा हो जाएगा। और उसके थोड़ा ऊपर चलोगे तो मेडिटेरियन सी आ जाएगा यहाँ पर, तो भूमध्य सागरीय जलवायु हो गई। और ऊपर चलोगे तो नीदरलैंड आ जाएगा, ठंडा प्रदेश, यानी पश्चिमी यूरोपीय जलवायु, यूरोप में है ना वो, तो इस तरह से हो जाएगा इसका। सबसे पहले एक, तीन, दो और चार, तो ए है इसका आंसर।
तो देखिए जायरे जो है मध्य अफ्रीका में स्थित देश है, जबकि नीदरलैंड जो है पश्चिमी यूरोपीय देश है। जायरे से नीदरलैंड जाते समय क्रमशः निम्न जलवायु प्रदेशों से होकर गुजरना पड़ेगा। सबसे पहले इक्वेटर लाइन पर भूमध्य रेखीय जलवायु मिलेगी, थोड़ा सा और ऊपर चलोगे तो अफ्रीका का रेगिस्तान आ जाएगा, उष्ण मरुस्थलीय जलवायु, थोड़ा सा और ऊपर चलोगे तो मेडिटेरियन सी आ जाएगा, तो मेडिटेरियन क्लाइमेट आ गई, भूमध्य सागरीय जलवायु। और ऊपर चलेंगे तो यूरोप आ जाएगा, ठंडा प्रदेश, तो पश्चिमी यूरोपीय जलवायु। इस तरह से करेक्ट कर सकते हैं। ये प्रश्न पूछा हुआ है पहले एग्जाम में। तो पंद्रह प्रश्न थे, इनकी प्रैक्टिस एक से दो बार कर लीजिएगा। नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके इन सभी टेस्ट का आप पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हो, जो मिलेगा आपको पेड टेलीग्राम ग्रुप में ही। बाकी हर दिन प्रैक्टिस करते रहिएगा। धन्यवाद।